और बड़ी खबर आपको बता दें, लखनऊ में जयप्रकाश नारायण की जयंती पर samajwadi party के अध्यक्ष अखिलेश यादव के कार्यक्रम को लेकर पुलिस हाई अलर्ट पर है। अखिलेश यादव के आवास और samajwadi party के दफ्तर को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। जेपीएनआईसी के रास्ते पर भी बैरिकेडिंग लगा दी गई है। फोर्स की तैनाती यहां पर भी कर दी गई है। आपको बता दें कि जेपीएनआईसी आज अखिलेश यादव माल्यार्पण के लिए जाने वाले हैं, लेकिन इस बीच आपको बता दें कि जयप्रकाश नारायण की जयंती को लेकर भारी फोर्स जो है जेपीएनआईसी के रास्ते पर लगा दी गई है। बैरिकेडिंग से पूरे रास्ते को छावनी में तब्दील कर दिया गया है।
आज जननायक जयप्रकाश नारायण की जयंती है, जिसके चलते बीते दिनों सपा मुखिया अखिलेश यादव ने जयप्रकाश नारायण की जयंती के मौके पर राजधानी लखनऊ में स्थित जेपीएनआईसी सेंटर जाकर वहां लगी उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण के लिए पुलिस प्रशासन से अनुमति मांगी थी। लेकिन इस दौरान पुलिस प्रशासन ने उन्हें माल्यार्पण की अनुमति तो नहीं दी, लेकिन वहां पर जेपीएनआईसी सेंटर पर टीन सेट लगाकर उनको रोकने का इंतजाम जरूर कर दिया, जिसके चलते बीती रात अखिलेश यादव जेपीएनआईसी सेंटर पहुंचे और वहां पर उन्होंने सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए, जिसके बाद भी उन्होंने कहा कि वो आज हर हाल में दस से साढ़े दस के बीच जेपीएनआईसी सेंटर पहुंचेंगे और वहां पर लगी प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। जिसके बाद आप देख सकते हैं कि विक्रमादित्य मार्ग पर स्थित सपा मुखिया अखिलेश यादव के आवास से लेकर सपा मुख्यालय तक भारी संख्या में पुलिस फोर्स की तैनाती कर दोनों तरफ से मजबूत बैरिकेडिंग कर दी गई है। आप देख सकते हैं कि पुलिस प्रशासन के तमाम अधिकारियों के साथ न सिर्फ सीआरपीएफ के जवानों की भी तैनाती कर दी गई है, बल्कि हजारों की संख्या में पीएसी के भी जवानों को तैनात किया गया है कि किसी भी सूरत में samajwadi party के मुखिया अखिलेश यादव और उनके कार्यकर्ताओं को जेपीएनआईसी सेंटर पर जाने से रोका जाए। आप देख सकते हैं कि ये वही मुख्य द्वार है जहां से विक्रमादित्य मार्ग पर एंट्री करते हैं और इसके जस्ट बगल में सपा मुखिया अखिलेश यादव का आवास है, जहां पर तमाम जो पुलिसकर्मी हैं, जो पुलिस के आला अधिकारी हैं, उनकी भी तैनाती की गई है।
और लखनऊ विकास प्राधिकरण ने जयप्रकाश नारायण की जयंती पर जेपीएनआईसी जाने के अखिलेश यादव के कार्यक्रम को लेकर एक लेटर भी जारी कर दिया है। इसमें लिखा गया है कि जेपीएनआईसी एक निर्माण स्थल है जहां पर निर्माण सामग्री बेतरतीब ढंग से फैली हुई है और बारिश के कारण कई कीड़े होने की संभावना है, आशंका जताई जा रही है। samajwadi party प्रमुख अखिलेश यादव को जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा मिली है, जिसके कारण सुरक्षा कारणों से उनका प्रतिमा पर माल्यार्पण करना और जेपीएनआईसी का दौरा करना सुरक्षित और उचित नहीं है।
और अखिलेश यादव ने इसे लेकर बीजेपी पर निशाना साध दिया है। अखिलेश यादव ने बकायदा ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि बीजेपी के लोग हों या इनकी सरकार, इनका हर काम नकारात्मकता का प्रतीक है। पिछली बार की तरह समाजवादी लोग कहीं जेपी की जयंती पर माल्यार्पण करने ना चले जाएं, इसीलिए उन्हें रोकने के लिए हमारे निजी आवास के आसपास बैरिकेडिंग कर दी गई है। बीजेपी हमेशा स्वतंत्रता सेनानियों और स्वतंत्रता आंदोलन के विरोधी रहे हैं। रास्ते रोकना इन्होंने औपनिवेशिक शक्तियों के साथ रहने और दबे छुपे उनका साथ देने से इन्होंने ये सीख ली है। और इस बीच अमित हमारे सहयोगी हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ रहे हैं। अमित, क्या जानकारी मिल पा रही है, अखिलेश यादव का क्या कार्यक्रम रहने वाला है और ये जो विवाद यहाँ पर शुरू हुआ है, आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है, टिन शेड को लेकर क्या जानकारी मिल पा रही है और तमाम रास्ते जो है वो भी सील कर दिए गए हैं?
या बिल्कुल, देखिए तमाम रास्ते जो हैं इस वक्त सील कर दिए गए हैं पूरी तरीके से। जो अखिलेश यादव का घर है और जो उनका पार्टी दफ्तर है, samajwadi party का दफ्तर है, उसे वो छावनी में तब्दील हो गया है। मैं सबसे पहले आपको तस्वीर यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए किस तरीके से यहाँ पर उत्तर प्रदेश पुलिस को जवानों को तैनात किया गया है और यहाँ पर मैं यहाँ पर पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान, पी एस सी के जवानों को भी तैनात किया गया है। दूसरी तरफ ये बैरिकेडिंग है और इस बैरिकेडिंग के, के दूसरी तरफ जो है अखिलेश यादव का घर और samajwadi party का पार्टी दफ्तर है। अगर हम टीन शेड की बात करें तो टीन शेड जो है जेपीएनआईसी के बाहर लगा दिया गया है, क्योंकि पिछली बार जब जे, जेपी का जयंती था तो उस दौरान भी पुलिस ने रोका था, पुलिस ने रोका था अखिलेश यादव को, लेकिन वो दीवार फांद के चले गए। तो इस बार जो है वहां पर निर्माण कार्य चल रहा है, ऐसा प्रशासन ने बताया है, और उस निर्माण कार्य के चलते पूरी तरीके से टीन शेड में तब्दील कर दिया गया। एक बार फिर से मैं आपको तस्वीरें दिखाऊं। देखिए यहाँ पर जो आला अधिकारी है वो यहाँ पर इस वक्त पहुंच गए हैं और वो यहाँ पर ब्रीफिंग करते हुए अपने यहाँ पर अधिकारियों को कि जिनकी तैनाती यहाँ पर है।
जी
अखिलेश यादव का कहना है कि वो किसी भी तरीके से दस साढ़े दस बजे के आसपास वो जेपीएनआईसी बिल्डिंग पहुंचेंगे।
बिल्कुल
हालांकि बीती रात में जब टीन शेड वहां पर प्रशासन की तरफ लगाया जा रहा था तब भी अखिलेश यादव वहां पर स्पॉट पर पहुंचे हुए थे और उन्होंने जाकर टीन शेड को देखा, वहां पर जाकर हमसे उन्होंने बातचीत की थी।
बिल्कुल कई कई आरोप जो है, कई सवाल जो है अखिलेश यादव यहाँ पर उठा रहे हैं। अमित, आप हमारे साथ बने रहे। लेकिन बड़ी बात यह है कि लखनऊ के जेपीएनआईसी सेंटर को देर रात सील कर दिया गया था, जिसे लेकर samajwadi party के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने नाराजगी जाहिर की है। अखिलेश यादव ने भी सवाल उठाए हैं कि टिन शेड की आड़ में सरकार क्या छिपाना चाहती है। तो दो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। एक तरफ आप देखिए कि किस तरीके से पूरे इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। अखिलेश यादव के आवास पर भी सुरक्षा जो है उसे बढ़ा दिया गया है, लेकिन अखिलेश यादव यहां पर कई सवाल खड़े कर रहे हैं।
ये टीन शेड लगा करके सरकार कुछ तो छिपाना चाहती होगी।
टीन शेड आखिरकार क्यों? किसी महापुरुष का सम्मान क्यों नहीं करने दे रहे? अगर किसी की जयंती पर, और वो भी समाजवादी महान नेता जयप्रकाश नारायण जी की जयंती पर, और ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है, हर वर्ष जयप्रकाश जयंती के दिन समाजवादी लोग यहाँ इकट्ठे होते थे।
और इस बीच samajwadi party नेता रविदास मेहरोत्रा ने भी बड़ा बयान दे दिया है। रविदास मेहरोत्रा ने कहा है कि samajwadi party संघर्ष करने के लिए तैयार है। रविदास मेहरोत्रा ने कहा कि वो बैरिकेडिंग तोड़कर माल्यार्पण करेंगे।
भाजपा की सरकार लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की मूर्ति पर माला पहनाने के लिए भी अनुमति नहीं दे रही है और samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी के घर को पूरा किला बना दिया गया है और उनको बाहर से निकलने के लिए, रोकने के लिए हर संभव प्रयास किए गए हैं। लेकिन हम भारतीय जनता पार्टी सरकार के दमन, जुल्म और अन्याय के खिलाफ संघर्ष करते हुए हर बैरिकेडिंग को तोड़ करके लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की मूर्ति पर माल्यार्पण करने जाएंगे।
और इस बीच शिवपाल यादव ने भी बीजेपी पर निशाना साधा है। शिवपाल यादव ने लिखा है कि सत्ता के मद में चूर बीजेपी लोकतंत्र की बैरिकेडिंग करना चाहती है। सत्ता का तंत्र कभी लोक के तंत्र पर भारी नहीं हो सकता है। अतीत से सबक लीजिए सरकार, लोकतंत्र में तानाशाही लंबी नहीं चलती है। तो देखिए यहाँ पर लगातार जो है samajwadi party की तरफ से बीजेपी पर हमला बोला जा रहा है। इस बीच शिवपाल यादव की तरफ से भी ये कहा गया है कि लोकतंत्र में तानाशाही लंबी नहीं चलती है। और अमित लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अमित, जिस तरीके से यहाँ पर सियासी वार हो रहे हैं, अखिलेश यादव ने कई सवाल खड़े किए हैं कि बीजेपी कुछ छुपाना चाहती है, लेकिन यहाँ पर परमिशन तो उन्हें मिली नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमने तो ऐलान कर दिया है, हम तो माल्यार्पण करेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, हम तो माल्यार्पण करेंगे। अब ये अखिलेश यादव की तरफ से, samajwadi party की तरफ से साफ साफ लफ्जों में कह दिया गया। लेकिन दूसरी बात यह भी है कि प्रशासन ने इजाजत नहीं दी है और इजाजत ना देने की वजह से जो है इस वक्त मैं आपको तस्वीरें दिखा दूं, यहाँ पर आला अधिकारी यहाँ पर पहुंच चुके हैं यहाँ पर मौके पर। और मैं आपको यहाँ पर देखिए लगातार यहाँ पर तस्वीरें आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आला अधिकारी यहाँ पर मौके पर पहुंच गए अपने जूनियर अधिकारियों को यहाँ पर वो ब्रीफिंग करते हुए। ये अखिलेश यादव के घर के सामने की तस्वीरें है। अब इस पूरे मामले पर राजनीति तेज हो गई है। दरअसल जेपीएनआईसी बिल्डिंग की अगर हम बात करें जहाँ पर जेपी का प्रतिमा है, तो उस बिल्डिंग के उस बिल्डिंग के अंदर जेपी की प्रतिमा है और जब योगी सरकार आई तो जाहिर तौर पर जेपीएनआईसी बिल्डिंग जांच के घेरे में आई है भ्रष्टाचार के आरोप से। तब से लेकर आज तक ये बिल्डिंग जो है वो पूरी तरीके से सील थी। पिछले बार भी जब अखिलेश यादव वहां पर जाकर माल्यार्पण करने जा रहे जेपी की जयंती पर जाना चाहते थे तो उस दौरान भी पूरी तरीके से उसको सील किया गया था। हालांकि अखिलेश यादव ने दीवार फांद कर जाकर माल्यार्पण वहां पर किया था। लेकिन मैं आपको बताऊं कि अब इस पूरे मामले में samajwadi party बीजेपी पर लगातार अटैक कर रही है, हमलावर हो, चाहे वो शिवपाल सिंह यादव हो, जितने भी वरिष्ठ नेता samajwadi party के हैं वो बीजेपी पर हमलावर है। तानाशाही का आरोप लगाया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ प्रशासन की तरफ से कहा जा रहा है कि अखिलेश यादव के पास जेड प्लस सिक्योरिटी है और इसके अलावा अखिलेश यादव जो है प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, वहां पर निर्माण कार्य चल रहा है और इस निर्माण कार्य की वजह से उन्हें इजाजत नहीं दी जा रही है जेपी की प्रतिमा पर जाकर माल्यार्पण करने के लिए। मैं एक बार फिर से आपको यहाँ पर तस्वीरें दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर हलचल तेज हो गई है, हलचल तेज हो गई है और ये तस्वीरें देखिए लगातार जो है, क्योंकि अखिलेश यादव की तरफ से ये कहा गया था कि दस से साढ़े दस बजे के आसपास वो जेपीएनआईसी की तरफ कूच करेंगे। पुलिस प्रशासन हमें दिख रहे हैं, पुलिस प्रशासन यहाँ पर पहुंच गया है। इस बार से धीरे धीरे samajwadi party के दूसरे नेता भी यहाँ पर पहुंचना शुरू हो जाएंगे और ये तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पुलिस के जो हायर अधिकारी हैं वो हायर अधिकारी जो है इस वक्त यहाँ पर पहुंच रहे हैं। पी एस सी के जवान यहाँ पर पहुंच गए हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस की गाड़ियां यहाँ पर पहुंच रही है। ये हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। यानी अखिलेश यादव के घर के बाहर से लेकर samajwadi party के दफ्तर के तक पूरी तरीके से बैरिकेडिंग हर तरफ यहाँ पर कर दी गई है। इसी तरीके से अगर ये विक्रमादित्य मार्ग से हम होते हुए बाईस केटी और फिर जेपीएनआई।
बिल्कुल बिल्कुल अमित, आप नजर रखिएगा, कोई भी।